Hello everyone, welcome to our channel DRx.Deepak Pharma। दोस्तों, जैसे कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मेरे चैनल पे लास्ट मिनट रिवीजन वीडियो आएगी, तो मैं आज pharmaceutical inorganic chemistry का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं जो आप लोगों के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस बार फार्मेसी एग्जाम दे रहे हो 2023 में, अगर आप भी bpharmacy 1st semester में हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तो चलिए दोस्तों, एक बात मैं पहले ही आप लोगों को बता देता हूं कि अगर आप वीडियो आधा देखे जाते हो तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है, आप वीडियो को पूरा देखें तभी आपको समझ में आएगा कि कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कौन सा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको अच्छे से ध्यान देना है। तो मैंने इसमें जो क्वेश्चन आपको बिल्कुल करके जाने उसमें मैंने वी आई एम पी लिखा हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो उसको आप ज़रूर से ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। तो यूनिट 1 की बात करें तो दोस्तों यूनिट 1 में आपको पहला क्वेश्चन है describe about the sources of impurities. तो कौन से सोर्सेस हैं इम्प्योरिटीज़ के, वो सब आपको लिखने हैं। तो इसमें 11-12 सोर्सेस होते हैं, तो उसको अच्छे से आपको डिस्क्राइब करने होंगे कि जैसे raw material, reagent, chemical, adulteration, मिलावट, ये सब जितने हैं ये सब के बारे में आपको बताना है। स्टोरेज कंडीशन से आ गया इम्प्योरिटीज़, कहीं इन्वायरमेंटल फैक्टर से आ गया, तो ये सब के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। अब लिमिट टेस्ट की कभी भी हम बात करें ना, तो दो लिमिट टेस्ट को तो आपको पेपर में ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। एक लिमिट टेस्ट ऑफ क्लोराइड जो पक्का पेपर में आएगा, 5 मार्क्स में आ जाए, और एक limit test of arsenic. Arsenic तो दोस्तों 5 में भी पूछा जाता है और 10 में भी कभी-कभी पूछा जाता है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हो मैंने लिख के रखा। और दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने ऐसे ही नहीं बनाया, ये क्वेश्चन लास्ट 4 से 5 साल के previous year के क्वेश्चन को ऑब्जर्व करके अच्छे तरीके से आप लोगों के लिए बनाया गया। और ये लास्ट मिनट रिवीजन वीडियो, अगर आप इतना पेपर में जो बताया हूँ मैं अभी, ये ये अगर आप करके जाते हो तो आपके 75 टू 80% मार्क्स इजीली आप गेट कर सकते हो। तो आगे हम बात करें दोस्तों, तो आप इसके अलावा भी आप कौन-कौन से टॉपिक देख सकते हो लिमिट टेस्ट में। लीड और आयरन को एक बार आप पढ़ सकते हो। हेवी मेटल्स बहुत कम चांसेस होते हैं आने के, तो उसे आप स्किप कर सकते हो। नेक्स्ट बात करें तो write in detail about history of pharmacopoeia. देखो दोस्तों, अगर आप history of pharmacopoeia inorganic chemistry में पढ़ लेते हो तो फार्मास्यूटिक्स में भी आप लोगों के लिए फ़ायदा करेगा। तो मेरे हिसाब से तो आपको history of pharmacopoeia, Indian pharmacopoeia, ये सभी तो आपको पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि ये दोस्तों एक सब्जेक्ट में पढ़ोगे तो दो सब्जेक्ट में फ़ायदा करेंगे। इससे एमसीक्यू पूछा जाता है, और अगर 2 मार्क्स में आए तो फार्माकोपिया क्या है, इंडियन फार्माकोपिया, फार्माकोपिया होता क्या है, ये सब डिस्क्राइब करने आता है। और 5 मार्क्स में आया तो हिस्ट्री ऑफ फार्माकोपिया बताइए, साथ में इंडियन फार्माकोपिया के कौन कौन से एडिशन है वो सब बताइए, वो सब डिस्क्राइब करने आएगा।
नेक्स्ट बात करूँ तो दोस्तों यूनिट टू में, तो यूनिट फर्स्ट में मैंने जितना बताया उतना काफ़ी है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब मैं बात करता हूँ यूनिट टू के बारे में। तो यूनिट टू में एक्चुअली दोस्तों बफर सॉल्यूशन या बफर इक्वेशन, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये एक और नाम से आप लोगों के पेपर में आता है, हेंडरसन हैचलबैच इक्वेशन। तो इस क्वेश्चन को आप जरूर से जरूर करें, ये फाइव मार्क्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में बहुत बार आया हुआ है तो ये पूछा ही जाता है। तो और देखिए लिमिट टेस्ट जो आपकी सेकेंड यूनिट है ना, तो वो एक्चुअली बेस है डेंटल प्रोडक्ट्स पे, ये सब पे बेस है। तो देखिए कभी भी आप दिमाग से थोड़ा पढ़ो, डेंटल प्रोडक्ट्स से बेस है तो डेंटल प्रोडक्ट्स में रहता क्या है, एन ए सी एल रहता है, कैल्शियम रहता है, तो ये सब बहुत ज़रूरी है। तो एन ए सी एल मतलब सोडियम क्लोराइड, क्या आपने वो बात नहीं सुनी है, टूथपेस्ट में, आपके टूथपेस्ट में नमक है, तो वही बात है कि जिसमें नमक है वो चीज़ तो आपको पढ़ के ही जानी है पेपर में। तो सोडियम क्लोराइड, उसके प्रॉपर्टीज, प्रिपरेशन, यूजेस आपको करके ही जाने हैं। साथ में कैल्शियम ग्लूकोनेट, ये स्टार से हो गया आपका सिलेबस में, स्टार से लिखा हुआ होगा, कैल्शियम ग्लूकोनेट के ऊपर स्टार दिया हुआ होगा, तो यह क्वेश्चन आपको जरूर से जरूर करना है। Define physiological acid base balance, ये कभी-कभी पूछ लेते हैं। Write a short note of dentifrices, five marks के लिए ठीक ठाक क्वेश्चन है। Define electrolytes, write about composition of O R S. तो दोस्तों ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है ओ आर एस के बारे में, तो आप जो जानते होगे ओरल रिहाइड्रेशन जिसे हम कहते हैं। और describe the role of fluoride and in the treatment of dental caries with the reference of sodium fluoride. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे ज़रूर से ज़रूर करना है अपने पेपर के लिए, क्योंकि दोस्तों सोडियम फ्लोराइड बहुत ही प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल करता है हमारे डेंटल्स में या टीथ के लिए। एक लास्ट क्वेश्चन है जो इस यूनिट से बनता है, describe about isotonicity, measurement of tonicity and method of adjusting tonicity. तो आपको पता रहना चाहिए कि आइसोटोनिसिटी क्या होता है, आइसो मतलब सेम, टोनिसिटी मतलब कंसंट्रेशन। तो आपको इन सब के बारे में बिल्कुल अच्छी तरह से पता रहना चाहिए, इसके कौन-कौन से मेजरमेंट है, इसके कौन-कौन से मेथड है, तो इसको आपको पता रहना चाहिए। तो यूनिट टू के लिए इतना काफ़ी है अपने आप, अगर आप अपने पेपर में इतना ही कर लेते हो यूनिट टू के लिए तो आप अपने पेपर में एक अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो। दोस्तों यूनिट थर्ड की बात करें तो दोस्तों यूनिट थर्ड और यूनिट फोर्थ जो है ना, इसमें कंपाउंड पूछे जाते हैं आपके पेपर में। तो जो कभी भी कंपाउंड आए ना तो आपको कैसे डिस्क्राइब करना हो मैं उसके बारे में बताता हूँ। सबसे पहले तो कंपाउंड क्या है उसको आप डिफाइन करो, ठीक है। फिर उसमें सबसे पहले आप बताओ उसकी प्रिपरेशन कैसे हो रही है, फिर उसकी प्रॉपर्टीज़ बताओ। तो प्रॉपर्टीज़ तो कोई भी लिख देगा दोस्तों, काफ़ी इजी होता है, कलरलेस, वाइट कलरलेस अप्रोक्स ऐसे ही होते हैं। तो आप एक दो क्वेश्चन करोगे, एक दो कंपाउंड के बारे में पढ़ोगे तो अप्रोक्स आपको पता चल जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं यूजेस। यूजेस क्या होता है, तो यूजेस मतलब कि इसके जैसे आप एंटा एसिड पढ़ रहे हो तो एंटा एसिड का यूजेस क्या है, किस लिए कर रहे हैं, तो ये बात, ये तो आपको नॉर्मल चीज़ पता रहना चाहिए। तो इसी से आप दो पेज लिख सकते हो।
लास्ट में, वीडियो के लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा दोस्तों कि आपको पेपर कैसे अटेम्प्ट करके आने हैं। पेपर आप अगर पेपर में आपको कम आता है और उसको आप अच्छे वे से प्रेजेंट करके अच्छे वे से लिख के आते हो ना, तो आप पेपर में एक अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों यूनिट थर्ड के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम जानते हैं। तो यूनिट थर्ड में दोस्तों एसिडिफायर, एसिडिफाइंग एजेंट्स, इसमें आप एमोनियम क्लोराइड के बारे में कंपाउंड को जरूर से ज़रूर करें। एंटा एसिड दूसरा टॉपिक है जो, इसमें sodium bicarbonate, aluminium hydroxide gel, तो इसको आप जरूर से ज़रूर करें। कैथरेटिक्स में मैग्नीशियम सल्फेट, कैलोलिन और बेंटोनाइट, तो इसमें आप मैग्नीशियम सल्फेट को देख सकते हो। दोस्तों जैसे आप कोई भी कंपाउंड है ना, उसकी सिनोनियम बताओगे, मॉलिक्यूलर वेट क्या है वो बताओगे, एक अच्छा सा केमिकल रिएक्शन बताओगे, एक उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ बताओगे जो जो होते हैं, और एक यूजेस बताओगे। चार पांच यूजेस लिख देना, काम खत्म, आपको पाँच मार्क्स अच्छे से मिल जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं एंटी माइक्रोबियल्स। एंटी माइक्रोबियल से पोटासियम परमैंगनेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड भी देख सकते हो और क्लोराइड क्लोरिनेटेड लाइम भी देख सकते हो। यूनिट फोर, यूनिट फोर में दोस्तों आपको एक्सपेक्टोरेंट्स तो करने ही करने हैं, ये तो आपके पेपर में आएंगे ही आएंगे, इसके जो कंपाउंड होते हैं या डिस्क्राइब अबाउट the expectorants. तो इसमें अमोनियम क्लोराइड आप पढ़ लेना अच्छे से, ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी। हेमनेटिक्स, हेमनेटिक्स आपको पता ही होगा, हैम मतलब आयरन, जहाँ आयरन प्रेजेंट होता है तो फेरस सल्फेट, जिसका दूसरा नाम है ग्रीन विट्रोल, इस नाम से भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो आप ऐसे प्रिपरेशन करोगे तो अच्छा रहेगा। Question third, poisons and antidote, इसमें से आपको एक कंपाउंड पढ़ना है सोडियम थायोसल्फेट, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एमेटिक्स और एस्ट्रिजेंट्स में, एमेटिक्स में आपको कॉपर सल्फेट के बारे में पढ़ना है, एस्ट्रिजेंट्स में आपको पोटास आलम के बारे में पढ़ना है। तो अगर आप फोर्थ यूनिट में इतना करते हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक एक कंपाउंड करो और अच्छे से करके जाओ। अब एक थोड़ा बेसिक आइडिया ले लो कि कैसे लिखना है, तो आप पेपर में अच्छा करके आओगे। यूनिट फिफ्थ की बात करें तो दोस्तों write a descriptive note on radio pharmaceutical. तो रेडियो फार्मास्यूटिकल पे आपको एक नोट्स आ सकती है, नहीं तो इसमें most important question measurement of radioactivity, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पेपर में बहुत बार आया है। तो दो तीन अपरेटस के नाम होते हैं जिससे हम मेजर करते हैं रेडियो एक्टिविटी को, वो आएगा। एक तो बहुत इंपॉर्टेंट है, what are the application of radioactive compound, कौन से एप्लीकेशन है रेडियो एक्टिव कंपाउंड्स के, वो आपको बताना है। और आपको डिफाइन करना है properties of alpha beta gamma rays, alpha rays क्या है, बीटा रेज क्या है, गामा रेज क्या है, इसकी पेनिट्रेशन पावर क्या है, ये सब आपको बारे में बताना है। दो मार्क्स में पूछ लिया जाता है define half life, half life क्या होता है आपको उसको डिफाइन करना है। तो ये आप देख सकते हो दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। और इसमें मैं बताता हूँ आपको कि कौन सा यूनिट पे आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। यूनिट सेकेंड, यूनिट फर्स्ट और यूनिट थर्ड, ये यूनिट तो यूनिट थर्ड आप छोड़ भी सकते हो, मतलब कर रहे हो थोड़ा कम करोगे भी तो चलेगा, लेकिन यूनिट, यूनिट फर्स्ट, सेकेंड और फिफ्थ, इसमें ऐसे क्वेश्चन है जो फिक्स है और आपके पेपर में आते हैं, तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर करें। और मैं दोस्तों आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप अपने पेपर में कैसे अटेम्प्ट करें। पेपर, पेपर अटेम्प्ट करना बहुत ही आसान है दोस्तों। सबसे पहले तो आप एक कॉन्सेप्ट डाल ही लो, आपको पेपर में कुछ आए या ना आए, आपको पेपर में कुछ आए या ना आए, आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आने हैं।
इतना तो आप अपने दिमाग में डाल लो। दूसरा पॉइंट, आपको जैसे आप सेक्शन ए बना रहे हो तो सेक्शन ए के ही क्वेश्चन बनाओ, सेक्शन बी बना रहे हो तो सेक्शन बी के ही क्वेश्चन बनाओ, सेक्शन सी बना रहे हो तो सेक्शन सी के क्वेश्चन, मतलब सीरियल नंबर से चलो आप। तीसरा, आप एक ना थोड़ा राइटिंग अच्छे से लिखो, एक ब्लैक पेन लो, एक ब्लू पेन लो, जो हेडिंग लिखते हो उसे ब्लैक पेन से प्रेजेंट करो और जो आंसर लिखते हो उसे जो अपना बाकी जो सब हेडिंग वगैरह वो सब लिख रहे हो ब्लू पेन से लिखो, बाकी वो ठीक है। और अपना जो है उसमें अंडरलाइन कर सकते हो स्केल से साइड साइड बाय में, तो उससे अच्छा लगता है खूबसूरत। कहीं डायग्राम है तो डायग्राम बना दो, वो काफ़ी अच्छा है। और दोस्तों इतना काफ़ी है, अगर आप इस तरह पेपर प्रेजेंट करते हो तो एक अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो। I hope यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। और दोस्तों मैं इस बार फ़र्स्ट सेमेस्टर के सारे वीडियो डालूंगा लास्ट मिनट रिवीजन, तो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। एग्जाम में जाने से पहले एक बार ज़रूर देखें। और दोस्तों अगर ये सभी क्वेश्चन करते हो तो आप तो ईजिली पास ही हो जाओगे। और एक बार आप एक सिलेबस पढ़ लेना अपना क्या है ब्लूप्रिंट, एक बार देख के चले जाना, तो उससे एक आइडिया मिल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। तो ये लास्ट फोर फाइव ईयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो मैंने आप लोगों को बताया। तो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी होगी। Please like share and subscribe, also share with friend. Thanks for watching my video.